Hello my dear students, welcome you all in Selection Adda classes. Selection Adda class में आप सभी लोगों का स्वागत है। सब्जेक्ट है आज का polity, INDIAN POLITY यानी भारतीय राज्य व्यवस्था, और टॉपिक में है सोर्स ऑफ INDIAN CONSTITUTION, इसको हिंदी में कहा जाता है भारतीय संविधान के स्रोत। यानी जो हमारा संविधान है वो कई जगहों से अडॉप्ट किया गया है, कई देशों से लिया गया है और कई देशों से लेकर के एक बहुत बड़ा ही लिखित संविधान बनाया गया है, हमारे देश का संविधान। और इसमें आप देखेंगे कि तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और बारह अनुसूचियां हैं टोटल। तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और बारह अनुसूचियां हैं हमारे संविधान के अंतर्गत। अनुच्छेद की संख्या अभी काफ़ी बढ़ गई है, मोर देन फोर फिफ्टी यानी चार सौ, साढ़े चार सौ से अधिक अनुच्छेदों की संख्या है। लेकिन जो मूल अनुच्छेद हैं जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपको यहीं से पुटअप किए जाते हैं। पूछता है कि कितने अनुच्छेद हैं तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग और बारह अनुसूचियां हैं। ये मूल रूप से हैं, अमेंडमेंट तो होते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं। तो भारतीय संविधान के सोर्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। आप जानते ही हैं कि हमारे जो देश का CONSTITUTION है यानी जो संविधान है वह हमारे प्रजातंत्र में के लिए एक बैकबोन का कार्य करता है, एक बैकबोन है। और हमारी कंट्री है प्रजातंत्र है, यानी यहाँ पे लोकतंत्र है। तो यहाँ पे जो है संविधान को अगर हम बात करें तो इसे कहा जाता है कि यह हमारे अधिकारों की छाता है, हमारे अधिकार हैं और एक छाता के रूप में कार्य करती है, जिसे हमें अधिकार को दिलाने का काम करती है, ला देती है। और तो आप देखेंगे कि जो हमारा संविधान छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बन करके तैयार हो गया था, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बन करके रेडी हो गया था। लेकिन जो हमारे देश में लागू किया गया है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारे देश में लागू कर दिया गया है, इसकी सारी व्यवस्थाएं लागू कर दी गई थी। तो कई महत्वपूर्ण क्वेश्चन इससे आते हैं संविधान के सोच से और हर एग्जाम में आते हैं, चाहे वो एसआई का हो, पुलिस का हो, आईएएस का हो, पीसीएस का हो। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमने उठा करके यहाँ से आपको लाया है और कई क्वेश्चन हैं। तो आप देखेंगे कि भारतीय संविधान के संसदीय शासन व्यवस्था, एकल नागरिकता, विधि का शासन या द्विसदनीय व्यवस्था, मंत्रिमंडल व्यवस्था किस देश से लिया गया है, यानी किस देश के संविधान से अडॉप्ट किया गया है। एक ही जगह आपको कई सारे प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे। यहाँ देखेंगे संसदीय शासन व्यवस्था कहाँ से लिया गया है, एकल नागरिकता कहाँ से लिया गया है, विधि का शासन कहाँ से लिया गया है, द्विसदनीय व्यवस्था कहाँ से लिया गया है और मंत्रिमंडल की व्यवस्था कहाँ से ली गई है। ये सारी चीज़ें जो है एक ही देश से अडॉप्ट किया गया है। आपके पास ऑप्शन है A, B, C and D. तो चलिए ऑप्शन बताइए इनमें से कौन सा होगा, ए, बी या सी या डी।
तो यहाँ पे दोस्तों जो आंसर आपका होगा कि एकल नागरिकता की बात करें या संसदीय शासन व्यवस्था की बात करें या विधि की शासन की बात करें तो सबके लिए यहाँ पे ऑप्शन है ब्रिटेन, यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है आपका ऑप्शन, यानी B is right. Next question है, भारतीय संविधान में हाई कोर्ट एवं सुप्रीम कोर्ट को जजों को हटाने की विधि जो है कहाँ से ली गई है? भारतीय संविधान में जो हाई कोर्ट के जज हैं या सुप्रीम कोर्ट जज है उनको हटाने की विधि, यदि असमर्थता है, साबित कदाचार है, तो सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाया जा सकता है और हटाने की विधि एक विशेष विधि होती है। यह विशेष विधि हमारे संविधान में किस देश से लेकर के शामिल की गई है? तो यहाँ पे ऑप्शन आपके पास ए है, बी है, सी है, डी है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी है। तो सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, उनको जजों की हटाने की जो विधि होती है वो ली गई है अमेरिका की विधि, अमेरिका से लिया गया है। और कहा जाता है कि राष्ट्रपति को जो हटाने की विधि यानी महाभियोग है, तो महाभियोग जैसी प्रक्रिया अपनाई जाती है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाने की। तो महाभियोग जैसी प्रक्रिया, महाभियोग क्या होता है? तो महाभियोग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा राष्ट्रपति को उनके कार्यकाल खत्म होने से पहले भी हटाया जा सकता है, अगर साबित कदाचार है या फिर असमर्थता है। दो केसों पे होने पर या वो संविधान का अतिक्रमण करते हैं तो उनको राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। इसमें क्या होता है महाभियोग में कि संसद यानी पार्लियामेंट में, चाहे वो लोकसभा हो चाहे राज्यसभा में पेश किया जाता है और दोनों से अगर बहुमत से पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति अपने पद से हट जाते हैं। वही यहाँ पे भी है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में भी अगर संसद में बहुमत से पारित हो गया तो जज अपने कार्य से मुक्त हो जाते हैं। तो इनमें से आपने देखा कि हटाने की विधि कहाँ से ली गई है, तो अमेरिका से ली गई है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारतीय संविधान में संविधान की सर्वोच्चता, दो पॉइंट है यहाँ पे, संविधान की सर्वोच्चता और न्यायपालिका की स्वतंत्रता, ये दो चीज़ें कहाँ से ली गई हैं? हमारे संविधान में जो संविधान की सर्वोच्चता है और जो न्यायपालिका की स्वतंत्रता है, ये दोनों हमारे संविधान में कहाँ से ली गई? बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। संविधान की सर्वोच्चता और न्यायपालिका की स्वतंत्रता, ये दोनों चीज़ें हैं आपके और एक ही जगह से ली गई हैं। ऑप्शन आपके पास ए, बी, सी और डी। बिल्कुल ए, ए is right option, यानी ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सत्य है। क्वेश्चन नंबर फोर है, मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिया गया है? जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, मौलिक कर्तव्य, तो मौलिक कर्तव्य हमारे देश में किस देश से लिया गया है? मौलिक कर्तव्य की बात करें तो मौलिक कर्तव्य हमारे देश में कितना है? ग्यारह मौलिक कर्तव्य है। तो चलिए बताइए कि मौलिक कर्तव्य जो है किस देश से लिया गया है? आपके पास ऑप्शन है ए है, बी है, सी है, डी है। ये चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं। तो मौलिक कर्तव्य जो है हमारा कहाँ से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्य जो लिया गया है वो रसिया से लिया गया है, रूस से। आप जानते होंगे कि बयालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में, उस समय सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर दस कर्तव्य जोड़े गए थे।
कब जोड़ा गया था? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। मूल संविधान में हमारे तो मौलिक कर्तव्य तो था नहीं, मूल संविधान में हमारे मौलिक कर्तव्य का जिक्र नहीं किया गया था, इसको बाद में जोड़ा गया था, संविधान संशोधन किया गया था। तो वो कौन सा संविधान संशोधन हुआ था? तो वो आपको जो है बयालीसवां संविधान संशोधन जो होगा आपका, बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। तो जो सरदार स्वर्ण सिंह की एक समिति बनी थी, उन्होंने ही मौलिक अधिकार हमारे संविधान में शामिल करने की सिफारिश दिया था। तो उन्हीं के आधार पर दस शामिल किया गया था मौलिक अधिकार। बाद में जो है ग्यारहवां मौलिक अधिकार शामिल किया गया था, वो कब किया गया था? तो छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था दो हज़ार दो में। दो हज़ार दो में छियासीवां संविधान संशोधन करके ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य हमारे संविधान में जोड़ दिया गया था। तो इस तरह से आपने देखा कि मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिया गया है, तो रसिया से लिया गया है। राइट ऑप्शन आपका सी होगा। मौलिक कर्तव्य हमारा कहाँ से लिया गया है? रसिया से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? तो मौलिक कर्तव्य की संख्या ग्यारह है। अब कब शामिल किया गया? तो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में शामिल किया गया था। और कब जो कितने संविधान, तो प्रारंभ में तो दस थे मौलिक कर्तव्य, ग्यारह मौलिक कर्तव्य। ग्यारहवां क्या था? तो ग्यारह था कि छः सौ चौदह वर्ष के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना है उनके माता-पिता या अभिभावक को। तो ये आपके जो है सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन हमने बताया था मौलिक कर्तव्य के बारे में। नेक्स्ट आप देखेंगे पांचवा क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में आपात उपबंध की व्यवस्था किस देश के संविधान से ली गई है? आपात उपबंध की व्यवस्था, आपात उपबंध जो होता है इमरजेंसी प्रोविजंस कहा जाता है इनको। तो आपात उपबंध की व्यवस्था कहाँ से ली गई है? ऑप्शन आपके पास है, ए है, बी है, सी है, डी है। चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। तो जो हमारा आपात उपबंध की व्यवस्था है ये लिया जर्मनी से ली गई है, यानी option number B is right here. तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा। आप जानते होंगे कि इमरजेंसी की जो व्यवस्था है, तीन प्रकार की इमरजेंसी हैं। एक है तीन सौ बावन, एक है तीन सौ छप्पन और एक है तीन सौ साठ। ये होता है राष्ट्रीय आपात, मतलब बाह्य आक्रमण या युद्ध की स्थिति में तीन सौ बावन लगा जाता है राष्ट्र जो आपात है। तीन सौ बावन के बाद तीन सौ छप्पन आता है जो कि राज्यों में रखा जाता है, राष्ट्रपति शासन कहा जाता है तीन सौ छप्पन को। तीन सौ साठ है वित्तीय आपात। तो तीन सौ बावन है राष्ट्रीय आपात, तीन सौ छप्पन है राष्ट्रपति शासन और तीन सौ साठ है वित्तीय आपात। हमारे देश में तीन सौ साठ यानी वित्तीय आपात अभी तक कभी नहीं लगाया गया है। तो तीन तरह के आपात उपबंध हमारे देश में किए गए हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। हमने तो बता ही दिया था इसका आंसर कि आपात उपबंध कहाँ से लिया गया है, जर्मनी से। Very good. <clears throat> उसके बाद सिक्स, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची एवं संयुक्त अधिवेशन। यहाँ पे दो चीज़ें हैं, भारतीय संविधान में एक है समवर्ती सूची और दूसरा है संयुक्त अधिवेशन। किस देश के संविधान से लिया गया है? ये दोनों चीज़ें एक ही देश से ली गई हैं, समवर्ती सूची और संयुक्त अधिवेशन। तो संयुक्त अधिवेशन और समवर्ती सूची कहाँ से लिया गया है? तो ऑप्शन है ए है, बी है, सी है, डी है। चलिए ऑप्शन जल्दी करिए। बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है आपका बी, यानी आपने बिल्कुल सही आंसर दिया है, B answer is right, Australia से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय संविधान में संविधान संशोधन एवं राज्यसभा सदस्यों की चुनाव प्रक्रिया। संविधान संशोधन एवं राज्यसभा सदस्यों की जो चुनाव प्रक्रिया है किस देश के संविधान से लिया गया है? दो दो चीज़ें, एक तो संविधान संशोधन और दूसरा राज्यसभा सदस्यों की। हम जानते हैं कि केंद्र में दो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। तो राज्यसभा सदस्यों का चुनाव प्रक्रिया कहाँ से लिया गया है और संविधान संशोधन कहाँ से लिया गया? ऑप्शन है ए है, बी है, सी है और डी है। तो संविधान संशोधन और बिल्कुल ऑप्शन आपका यहाँ पे बी is right, तो बी ऑप्शन सही है, यानी साउथ अफ्रीका से लिया गया है। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर एट, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व, जिसको बोला जाता है D P S P, D P D P S P, directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व और राज्यसभा में मानोनय। जानते हैं लोकसभा और राज्यसभा में मानोनय होता है, लोकसभा में बारह सदस्यों का मानोनय होता है, लोकसभा में दो होता है और राज्यसभा में बारह सदस्यों का मानोनय होता है। तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व और राज्यसभा में मानोनय किस देश के संविधान से लिया गया है? ऑप्शन नंबर ए है, बी है, सी है, डी है, चार ऑप्शन आपके पास हैं। तो कहाँ से लिया गया है नीति निर्देशक तत्व? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आपका आंसर है, आंसर बी आयरलैंड से लिया गया है राज्य के नीति निर्देशक तत्व और राज्यसभा में मानोनय। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, नौ यानी नाइन है, भारतीय संविधान में निर्वाचित राष्ट्रपति और उस पर महाभियोग। निर्वाचित यानी राष्ट्रपति यहाँ निर्वाचित होगा, चुनाव लड़ करके आएगा, उसको चुनाव से आएगा, तो उसी निर्वाचित राष्ट्रपति और उस पर महाभियोग यानी राष्ट्रपति को हटाने की, राष्ट्रपति को कार्यकाल से पहले हटाने की एक विशेष व्यवस्था है, उसे कहा जाता है महाभियोग। तो निर्वाचित राष्ट्रपति और महाभियोग ये हमारे संविधान में किस देश से लिया गया है? पहला है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, चार आपके आपके पास है। तो राष्ट्रपति निर्वाचित राष्ट्रपति होगा और उस पर महाभियोग होगा, तो ये हमारे देश में किस देश से लिया गया है? तो निर्वाचित राष्ट्रपति और महाभियोग जो है हमारे देश में बी यानी ऑप्शन आपका है अमेरिका, ये अमेरिका से लिया गया है। नेक्स्ट आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन, आपके भारतीय संविधान में रीट जारी करने की व्यवस्था किस देश से लिया गया है? रीट जो हम लोग जारी करते हैं, रीट आप जानते ही होंगे कि रीट क्या होता है, मैं थोड़ा सा बता भी दे रहा हूँ आपको। हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का आपने नाम सुना होगा। हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट आपके मौलिक अधिकार को दिलाने के लिए, मौलिक अधिकार को अच्छे से लागू कराने के लिए हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट रीट जारी करते हैं। और रीट जो होते हैं वो पांच तरह के रीट होते हैं जो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जाता है। अगर हम बात करें तो आर्टिकल 32 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट और आर्टिकल जो है 226 के अंतर्गत हाई कोर्ट, ये दोनों रीट जारी करते हैं।
तो रीट कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के होते हैं। कौन कौन जारी करता है? तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जारी करते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट किस अनुच्छेद में करता है? तो आर्टिकल थर्टी टू में करता है। हाई कोर्ट किस में करता है? तो टू ट्वेंटी सिक्स में जारी करता है। अब मैं बता दे रहा हूँ आपके ये जो रीट हैं वो कौन कौन से रीट हैं, तो आप यहाँ पे देखेंगे, ध्यान देंगे। पहला जो रीट है आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण है, दूसरा रीट है परमादेश है, तीसरा रीट है आपका उत्प्रेषण है, और चौथा रीट है आपका प्रतिषेध है, और पांचवा रीट है आपका अधिकार प्रेक्षालेख। तो ये पांच प्रकार के जो है रीट जारी किए जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो क्लासेस जो होगी उसमें सारे इसके बारे में मैं डिटेल आपको पढ़ाऊंगा। सब्जेक्टिव यहाँ पे केवल ऑब्जेक्टिव है, इसलिए मैं थोड़ा सा डिस्कस कर रहा हूँ। तो भारतीय संविधान के निर्वाचित राष्ट्रपति और उस पर महाभियोग कहाँ से लिया गया है? तो आपने ऑप्शन देख ही देख ही लिया कि हमारे देश में जो निर्वाचित राष्ट्रपति की प्रक्रिया है और उस पर महाभियोग की प्रक्रिया है वो यूएसए यानी अमेरिका से लिया गया है। तो रीट जारी करने की व्यवस्था कहाँ से ली गई है? क्वेश्चन नंबर टेन हम लोग देख रहे हैं। तो रीट जारी करने की जो व्यवस्था है वो हमारे देश में लिया गया है बी यानी ब्रिटेन। बिल्कुल राइट आंसर आपने दिया है कि ब्रिटेन से लिया गया है, ब्रिटेन से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर इलेवन कि भारतीय संविधान में प्रस्तावना और न्यायिक पूर्वावलोकन किस देश के संविधान से लिया गया है? न्यायिक प्रस्तावना और न्यायिक पुनर्विलोकन जो है किस देश के संविधान से लिया गया है? तो प्रस्तावना जो होता है जिसको हम कहते हैं प्रियम्बल, ये हमारे संविधान का परिचय पत्र भी से कहा जाता है। प्रस्तावना जो होता है यह किसी अनुच्छेद या आर्टिकल में नहीं होता है, ये परिचय पत्र होता है। जैसे हम बुक में आप देखते हैं किताबों में कि किताब का जो पहला पेज होता है प्रस्तावना, तो वैसे ही संविधान का पहला पेज है प्रस्तावना। ये बताता है कि संविधान का उद्देश्य क्या है और ये संविधान किसके ऊपर लागू होगा और किसके लिए बनाया गया है। तो इसीलिए कहा जाता है कि संविधान संविधान प्रस्तावना जो है संविधान का परिचय पत्र के रूप में कार्य करता है। न्यायिक पुनर्विलोकन क्या होता है? तो न्यायिक पुनर्विलोकन होता है कि हमारा जो संविधान है, संविधान बनाते टाइम में अगर उसमें कोई मतभेद है तो उस कंडीशन में उसको न्यायिक पुनर्विलोकन करके हमारे न्यायालय में उसे निरस्त किया जा सकता है। ये दोनों प्रक्रिया यानी प्रस्तावना और न्यायिक पुनर्विलोकन किस देश से लिया गया है? तो प्रस्तावना, प्रियम्बल, तो दोनों ही चीज़ें हमारे जो हैं प्रस्तावना ली गई हैं कहाँ से? बिल्कुल सही आपने आंसर दिया सी यानी अमेरिका से। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपके पास और लास्ट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या बोलता है कि भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है, यानी क्या क्या चीज़ें भारत शासन अधिनियम से ली गई हैं। आपने देखा भी होगा कि भारत शासन जो अधिनियम है बहुत बड़ा अधिनियम है ये। अंग्रेज़ों के ज़माने में जो भारत पारित किया था तो ये ये जो एक्ट था लार्जेस्ट एक्ट पास किया गया था, जो ब्रिटिश ज़माने का सबसे बड़ा एक्ट पास हुआ था, सबसे बड़ा एक्ट यही था भारत शासन अधिनियम 1935। और इसमें जो है लगभग 321 सेक्शंस थे और 10 शेड्यूल बनाए गए थे। कितने थे? 321 सेक्शंस।
और दस जो थे आपके शेड्यूल्स थे, यानी बहुत बड़ा ये एक्ट पास किया गया था पूरे ब्रिटेन, पूरे ब्रिटिश शासनकाल में। पूरे ब्रिटिश शासन काल के दौरान सबसे बड़ा जो एक्ट पास हुआ था वो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में पारित हुआ था। इसके सोर्स चार सोर्स थे, कई कमेटियों को मिला करके ये रिपोर्ट तैयार की गई थी, इसलिए ये भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस बना था। तो इसमें आप देखेंगे कौन कौन सा है भर लिया गया है, ए बी सी डी चारों ऑप्शन आपके पास हैं। तो इसमें से बिल्कुल सत्य है, डी ऑप्शन आपका करेक्ट है कि ए बी सी यानी संघ सूची, राज्य सूची, न्यायपालिका। संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती तीन सूचियाँ होती हैं। संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती जो होती हैं, शक्तियों का विभाजन होता है। तो संघ सूची में केवल केंद्र का अधिकार होता है, राज्य सूची के विषय पे केवल राज्य का अधिकार होता है और समवर्ती सूची के विषय पे केंद्र और राज्य दोनों का अधिकार होता है। तो संघ सूची, राज्य सूची और न्यायपालिका ये तीनों चीज़ें कहाँ से ले गई हैं? भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से ही लिया गया है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये आपके थे और इस चैप्टर में आपने देखा कि भारतीय संविधान के स्रोत में कई बार क्वेश्चन आपको पूछे गए हैं, रिपीट किए मिल जाते हैं। तो आप वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और मैं MCQ टाइप के क्वेश्चन बनाऊंगा। आफ्टर that फिर रेगुलर आपको वीडियोज़ मिलती रहेंगी, जिससे आप अपने स्टडी को कंटिन्यू रख सकते हैं। Thank you and best of luck to all.